यदि यह पुस्तक मिल जाए तो आप क्या करेंगे? motivational story. आज हम ये motivational story पढ़ने जा रहे हैं, तो आइए बिना टाइम वेस्ट किए हम शुरू करते हैं ये motivational story. एक व्यक्ति की मौत नज़दीक आ रही थी, लेकिन वह उस समय रेगिस्तानी रास्ते से कहीं जा रहा था। उस समय उसके पास यमदूत आया। यमदूत को वो पहचान ना सका, लेकिन वह अच्छा आदमी था, इसलिए उसने यमदूत को पानी पिलाया और कुशल क्षेम में और कुशल क्षेम पूछी। इसके बाद उस व्यक्ति ने पूछा, तुम कौन हो, मेरे पास क्यों आए हो? यमदूत बोला, मैं यमदूत हूँ और मृत्यु लोक से तुम्हारे प्राण लेने आया हूँ। यमदूत ने कहा, तुमने मुझे पानी पिलाया, मुझे तुम अच्छे आदमी लगे, इसलिए इसलिए मैं तुम्हें यह भाग्य की पुस्तक देता हूँ। तुम इसे खोलकर अपना भाग्य बदल सकते हो। तुम इसे खोलकर अपना भाग्य बदल सकते हो, लेकिन याद रखना तुम्हें केवल पाँच मिनट का ही समय मिलेगा। यमदूत ने उसे वह पुस्तक दे दी। उस व्यक्ति ने पुस्तक पलटी तो सबसे पहले उसके पड़ोसी का पन्ना खुल गया। उसे अपने पड़ोसी का जीवन दिखाई दिया। उस उनका खुशहाल जीवन देखकर वह आश्चर्य से भर गया। उसने तुरंत अपनी कलम निकाली और उनके भाग्य को जितना बिगाड़ सकता था उसने बिगाड़ दिया। इसी तरह उसने अपने अन्य पड़ोसियों के पन्नों में भी यही किया। अंत में वह अपने जीवन के पन्ने तक पहुंचा। उसमें उसे अपनी मौत अगले ही पल आती दिखी। इससे पहले कि वह अपने जीवन में कोई फेरबदल कर पाता, मौत ने उसे मौत ने उसे अपने आगोश में ले लिया, क्योंकि उसे देवदूत ने देवदूत से मिले क्योंकि उसे देवदूत से मिले पाँच मिनट पूरे हो चुके थे। संक्षेप में कहा जा सकता है कि कई लोग दूसरों का हित करने में अपना बहुमूल्य समय गवा देते हैं। बेहतर होगा कि समय को अपने हितों का अपने हितों को ध्यान में रखते हुए अच्छे कर्म करें। तो यहाँ पर ये कहानी हो जाती है ख़त्म। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक करना ना भूलें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब भी कर लें। So thank you for watch this video.